हेलो फ्रेंड्स, मैं Amarjeet आप सभी को हमारे चैनल A SMART Help पर स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज हम जानेंगे कि अगर आपको PDF File में पासवर्ड लगाना है तो आप पासवर्ड उसमें कैसे लगा सकते हैं उसके बारे में। उसके लिए फ्रेंड्स आपको अपने क्रोम ब्राउज़र में चले जाना है। मैं यहाँ पर सिस्टम के ज़रिए करके दिखा रहा हूँ। आप इसी काम को सेम प्रोसेस फॉलो करके आप मोबाइल के क्रोम ब्राउज़र के थ्रू भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स चलिए फ्रेंड्स चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर और देखते हैं कि PDF में पासवर्ड कैसे लगा सकते हैं। यहाँ स्क्रीन पर आने के बाद फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैंने क्रोम ब्राउज़र ओपन कर रखा है। क्रोम ब्राउज़र में आपको आकर सर्च करना है PDF टू जेपीजी। जैसे कि यहाँ पर मैं सर्च कर रहा हूँ PDF टू जेपीजी। सर्च करने के बाद सबसे पहला जो यहाँ पर वेबसाइट खुलकर आता है फ्रेंड्स स्मॉल PDF डॉट कॉम, आपको इसे ओपन कर लेना है। तो इसे मैं ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद यहाँ पर देखिए कुछ इस प्रकार से आपको इंटरफेस नज़र आएगा। तो यहाँ पर आपको ऊपर में टूल्स का ऑप्शन नज़र आएगा, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन मिल जाएगा, आप इससे जो भी यहाँ पर ऑप्शन है उस सर्विस का यूज कर सकते हैं। सबसे लास्ट में आता है फ्रेंड्स यहाँ पर प्रोटेक्टेड PDF लिखा हुआ है। एक ऑप्शन है Unlock PDF, मतलब कि अगर आपके PDF में पासवर्ड लगा हुआ है तो उसे अनलॉक कैसे कीजिएगा। और यहाँ पर है प्रोटेक्टेड PDF, मतलब कि अगर पासवर्ड नहीं है और उस PDF को आप प्रोटेक्टेड रखना चाहते हैं, उसमें पासवर्ड लगाना चाहते हैं, यहाँ से पासवर्ड लगा सकते हैं। तो इस पर आपको क्लिक कर देना है प्रोटेक्टेड PDF पर। उसके बाद यहाँ पर देखिए चूज फाइल है, तो आपको जिस PDF में पासवर्ड लगाना है उस फाइल को यहाँ से चूज कर लेना है। तो मुझे अगर इसमें लगाना है तो मैं इस फाइल को यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ। सिलेक्ट करते ही यहाँ पर देखिए जो आपको पासवर्ड रखना है वो यहाँ पर आपसे पासवर्ड पूछ रहा है। तो मैं यहाँ पर एक दो तीन चार पासवर्ड डाल देता हूँ फ्रेंड्स, और नीचे में भी सेम पासवर्ड को रिपीट कर देना है। तो मैं यहाँ पर उसको भी रिपीट कर दिया। अब यहाँ पर इनक्रिप्ट PDF लिखा हुआ है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं अपलोडिंग हो रहा है। जितना भी साइज का आपका फाइल होगा उसके हिसाब से यहाँ पर टाइम लगेगा फ्रेंड्स, और आपके नेट के ऊपर भी डिपेंड करता है। तो आप वेट कर लीजिएगा जब तक कि ये अपलोड हो रहा है। अपलोड होने के बाद फ्रेंड्स आपको कुछ इस प्रकार से इंटरफेस नज़र आएगा और यहाँ पर लिखा हुआ है प्रीव्यू not available. यहाँ पर अवेलेबल इसलिए नहीं है क्योंकि आपने इसे पासवर्ड से प्रोटेक्ट कर दिया है फ्रेंड्स। उसके बाद यहाँ पर देखिए आपको साइड में डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको डाउनलोड पर क्लिक कर देना है। डाउनलोड पर क्लिक करने के बाद आपका फाइल यहाँ पर देख सकते हैं डाउनलोड हो चुका है। अब इसे हम लोग ओपन करते हैं तो यहाँ पर देखिए ये पासवर्ड मांग रहा है। जैसा कि मैंने एक दो तीन चार डाला था तो मैं यहाँ पर पासवर्ड अपना टाइप कर कर और यहाँ पर सबमिट करूँगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये फाइल ओपन हो चुका है। इस प्रकार से आप किसी भी PDF File को पासवर्ड प्रोटेक्टेड कर सकते हैं। अब इसे हम लोग फ्रेंड पासवर्ड को अनलॉक करके देखते हैं। अगर PDF को पासवर्ड प्रोटेक्टेड कर दी है और उस पासवर्ड को आपको रिमूव करना है तो उसे आप कैसे कर सकते हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स पासवर्ड को परमानेंटली रिमूव करने के लिए आपको फिर से इस वेबसाइट पर आ जाना है जो कि है स्मॉल PDF.
और फिर से टूल्स पर आपको क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए जहाँ पर प्रोटेक्टेड पासवर्ड किए थे जस्ट उसके ऊपर Unlock PDF का ऑप्शन है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से फिर से आपको चूज फाइल करना है जिसका भी पासवर्ड आपको अनलॉक करना है। तो यहाँ पर मेरा ये था फ्रेंड्स, तो मैं इसे फिर से यहाँ पर अपलोड कर लेता हूँ। अपलोड होने के बाद कुछ इस प्रकार से इंटरफेस नजर आएगा। आपको यहाँ पर देखिए मार्क करने के लिए ऑप्शन आ रहा है, तो आपको इस पर मार्क करना है और Unlock PDF पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कीजिएगा फ्रेंड्स, तो यहाँ पर देखिए आपसे पासवर्ड मांग रहा है, तो जो भी आपका pdf का पासवर्ड है वो आप यहाँ पर डाल दीजिएगा। तो मैं यहाँ पर pdf का पासवर्ड डाल देता हूँ और डालने के बाद यहाँ पर रियली अनलॉक पर आपको क्लिक कर देना। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए आपको डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाएगा और साइड में यहाँ पर प्रीव्यू दिखा देगा। पिछला स्टेप में हम लोगों ने पासवर्ड प्रोटेक्टेड किया था फ्रेंड्स, इसलिए यहाँ पर प्रीव्यू नहीं दिखा रहा था, लेकिन मैंने जैसे ही यहाँ पर प्रोसेस किया अनलॉक का, तो यहाँ पर देखिए प्रीव्यू दिखा दिया है। अब यहाँ से आप इसे डाउनलोड कर लीजिएगा और डाउनलोड करने के बाद इसे देखिए मैं अब ओपन करता हूँ, अब ये पासवर्ड नहीं मांगेगा। तो इस प्रकार से आप किसी भी PDF File को पासवर्ड से प्रोटेक्ट कर सकते हैं और उसे फिर से अनलॉक भी कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ऐसे ही वीडियो का अपडेट पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद फ्रेंड्स, जय हिंद।